दोस्तो आज हम सफेद दाग के बारे में कुछ ऐसी जनकरी देने वाले हैं जिसे जानकर आप भी हैरान रहा जाएंगे अभी तक आपने लोगों को यह कहते सुना होगा कि मचली खाने के बाद दूद मत पिना वरना सफेद दाग पड़ जाएंगे लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस बात में कोई सच्चाएं नहीं है सफेद दाग जिसे मेडिकल की भासा में विटीली को कहा जाता है असल में तोचा से संबंदित एक रोग है जिसका खान पौन से कोई संबंद नहीं है तो आखिर क्या है सफेद दाग इसके लक्षन इससे जूड़ी मिथक और इनकी हकीकत जाननी के लिए आगे बढ़ते हैं सफेद दाग के लक्षन तोचा पर छोटा सफेद दाग जो समय के साथ बढ़ता जाता है मुक्य तोर पर सरीर का वह हिस्सा जिस पर सीधे सूर की रोषनी पड़ती है एक वेक्ती जिसको पहले से ही सफेद दाग हो और उसी दाग पर चोट लग जाने से सफेद दाग बढ़ जाए तो डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए इस तरह के सफेद दागों में दर्द नहीं होता है और खुजली भी नहीं होती लेकिन जब धोप में आते हैं तो जलन होना सुरू हो जाती है बालों का समय से पहले सफेद होना मिथाक मचली खाने के तुरंत बाद दोध पीने से सफेद दाग हो जाते हैं सच्चाई तो ये है विटी लिगो यानि सफेद दाग एक आटो इम्यून सिंड्रॉम है जो भोजन से संबंदित नहीं है सर गंगाराम अस्पताल के डर्मेटोलोजिस्ट डॉक्टर रोहित बत्रा ने जब इस बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने इस सीरे से बिलकुल नकार दिया और कहा कि मचली खाने के बाद दोध पीने से सफेद दाग पढ़ने की बात पूरी तरह से गलत है क्योंकि सफेद दाग असल में तोचा से संबंदित एक रोग है मिथक नमबर दो सफेद दाग वाले लोग मांसिक या सारेरिक रोप से कमजोर होते है सचाई तो ये है विटी लेगो पूरी तरह से तोचा तक सिमित है यह सरीर के किसी अन्य आंग को मांसिक या सारेरिक रोप से परभावित नहीं करता है मित्थक नमबर तीन सफेद दाग एक परकार का कूश्ट रोग है और दूसरे में भी फैलता है सचाई तो ये है कि सफेद दाग कूश्ट रोग से जुड़ा नहीं है या संक्रामक भी नहीं है इसलिए असपर्स, रख, संभोग, सांस लेना, निजी चीजों जैसे तौलिय को साजा करने या पीने के पानी का इस्तमाल करने से या गिलास का इस्तमाल करने से इसका कोई भी परभाव दूसरों पर नहीं पड़ता है मित्थक नमबर चार सफेद दाग का इलाज नहीं है यानि कि ये बिल्कुल ला इलाज बिमारी है सचाइद ऐसा नहीं है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है हमारे देश में विटिलिगो यानि सफेद दाग के इलाज के लिए पूरी दवाएं और तक्निक भी है इसके इलाज के लिए नविंतम तक्निक मेलानोइट ट्रांस्मिशन है जिसमें सामाने तोचा से कीवल मेलानोनाइट निकाल लिया जाता है और विटी लिगस स्पॉर्ट्स पर इंजेट कर दिया जाता है अब आप चाहे तो कुछ घरिलू उपाय अपना कर सफेद दाग को रोग सकते हैं कुछ घरिलू उपायों में सफेद दाग की समस्या को दूर किया जा सकता है नीम की पत्ती का पेश्ट बना कर दाग वाली जगह पर लगाएं इससे खून साफ होगा और सफेद दाग के साथ तोचा की सारे रोग खत्म हो जाएंगे अपने खाने में ज़्यादा सज्यादा बथुआ सामिल करें रोज बथुआ उबाल कर उसके पानी से सरीर के सफेद भाग को दोएं अख्रोट सफेद दाग में काफी फाइदे मंद है रोज अख्रोट खाएं या सफेद पढ़ चुकी तोचा को समान करने में मदद करेगा रोजाना अदरक का जूस पीएं और अदरक के एक टुकडे को खाली पेट चबा चबा कर खाएं साथ ही अदरक को पीश कर सफेद दाग वाले अस्थान पर लगाए इससे आपके दाग धीरे धीरे खत्म होंगे अब आते एक छोटी सी दवा के बारे में दोस्तों अगर आपके सरीर में सुरुआती दौर पर सफेद दाग होना सुरू हो जाए तो आप वहाँ नीम का तेल जो बाजार में आपको आसानी से मिल जाती है इसे लगा कर ग्रिसोविन एपी टेबलेट का इस्तमाल करते हैं सुबह साम तो आपकी दाग सुरुआती दौर में अगर हो तो ये कुछी दिनों में ठीक हो जाती है तो आपने जाना कि सफेद दाग क्या है और इसकी सच्चाई क्या है दोस्तो इसी तरह की छोटी छोटी नोलज पानी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे दौरा अपलोट की गई सारी वीडियो मिल सके सबसे पाले तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई टोपिक और नई जान करें साथ तब तक के लिए बाई